नमस्कार बीके बीजनस आडिया चैनल में आपका स्वागत है यह देखिए जो हमने पिछली वीडियो में लिक्विड डिटर्जेंट बनाया था एक दिन रखने के बाद में उसका कलर ऐसा आया है देखिए और यह बहुत ही बढ़िया क्वाल्टी का लिक्विड डिटर्जे सकता है बनाना कोई भी से बनाकर इसका बिजनस कर सकता है चैनल को लाइक करते सब्सक्राइब करते बेलाएकर घंटी दबा देजिसे कोई भी वीडियो बना आपके पास तुरांत पहुंच सकते हैं देखिए लिक्विड डिटर्जेंट बनाने के लिए आपको कास्टिक सो लिए आपको मार्केट में बोटल मिल जाएगा आप बोटल में वर्क और सकते हैं याप इसे पांच में भी पायक कर सकते हैं वैकेट में तो अगर आपको कुछ भी जानकारी चाहिए तो आप कमेंट में जरूज पुछेगा समझ में आ गया अब हम इस लिक्विड डिटर्जंट को चेक करेंगे इसमें जाग कितना बनदा है तो इसके लिए देखिए हम थोड़ा सा लिक्विड डिटर्जंट लेंगे देखिए इसका कलर कितना बढ़ी आया है और इसके बाद इसमें हम डालेंगे वाटर और देखते हैं इसमें जाग कितना बनता है यह कि इसमें हमने एसीटी सलरी और कास्टिक सोडा दोनों रोमाट्रियो बहुत कम यूज किया है देखिए इसमें जाग बनना स्टार्ट हो गया है देखिए आप देख पा रहे हैं तो इसमें इतना ही वाटर है और इतना ज्यादा जाग बना है तो यह एक बढ़ियाा क्वालिट का लिक्विद डिटर्जेंट है इसमें ज़ाग बना है क्यों कि इसमें हमनें टी ऊसपी और असलेस पाउडर दोनो ज्यादा म साचीग कास्टिक सोडा एसी डिसलरी कम मात्रा मैट किया है इसलिए इसमें जाग बहुत ज्यादा बनेगा और यह कपडों की सफाई जैसे बहुत ज्यादा कपडों की सफाई नहीं करेगा यह उन कपडों के लिए है जो डिटर्जन पाउडर से धोने में खराब हो जाता है जैसे कि वूब या जाता है कि делать क उसमें से कलर इसका उड़ सकता है या ख़रा ख़रा नहीं सकता है तो उसके लिए और लिकुइड डिटरजेंट हैं समझ में गया जैसे बहुत कर देगा को कोई भी नुखसान नहीं पहुचाएगा तो आप इस तरीके का लिकूड डिटर्जend बना कर मार्केट में सेल कर सकते हैं लेकिन आप इसका पहला पाट जरूर देखे लेजूए तब ही आपको अच्छी तरह सब्सक्राइब इस लिकूड डिटर्जend को आपको किस मार्केट में सेल करना है अगर आपको कुछ और भी जानकारी चाहिए तो आप कोमेंट भी पुछ सकते हैं वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, बेल लाइक कर दें, हटी दबा दें जिससे कोई भी वीडियो बन आपको पास तूरन पहुँ सकते हैं जिए तो आपको लीदान वान नमस्कार